A very special good morning to all of you my lovely students. So कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है आप सभी लोग अच्छे होंगे और आपकी पढ़ाई भी ज़बरदस्त चल रही होगी। दोस्तों, आज की क्लास में हम लोग हिंदी के मोस्ट इम्पोर्टेंट प्रश्न करेंगे जो आपके बिहार पैरामेडिकल की परीक्षा के दृष्टिकोण से बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट होगी। चलिए मित्रों, आज की क्लास को हम लोग स्टार्ट करते हैं। क्लास को स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, यदि आप लोग हमारे चैनल पे नए हो, पहली बार हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को हिट कीजिए। चलिए दोस्तों, आज की क्लास को हम लोग स्टार्ट करते हैं।
बच्चों, आज का हमारा टॉपिक है प्रत्यय, जैसा कि स्क्रीन पर दिखाई भी दे रहा होगा, है ना, प्रत्यय। ठीक है, हमारा जो आज का टॉपिक है बच्चों वो है प्रत्यय। पहले हम लोग पढ़ेंगे कि प्रत्यय कहते किसे, है ना। पहले हम लोग पढ़ेंगे कि प्रत्यय कहते किसे हैं, ठीक है। उसके बाद जो है प्रत्यय के बारे में पढ़ेंगे कि प्रत्यय कितने प्रकार के होते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले बच्चों प्रत्यय किसे कहते हैं, चलिए इसका डिफिनेशन लिख लीजिए एक बार। जो शब्दांश जो शब्दांश मूल शब्द के अंत में जुड़कर उसके अर्थ में परिवर्तन कर देते हैं, उसके अर्थ में परिवर्तन कर देते हैं, उसे प्रत्यय कहते हैं। ठीक है, उसे क्या कहते हैं जी? प्रत्यय कहते हैं। ठीक है बच्चों, उसे क्या कहते हैं? प्रत्यय कहते हैं। क्लियर है? लिख लिया आप लोग? चलिए मैं थोड़ा टाइम देती हूँ, आप लोग लिख लो फटाफट। जो शब्दांश है ना, जो शब्दांश मूल शब्द के अंत में, उस उपसर्ग में हम लोग पढ़े थे पिछले क्लास में शुरू में, लेकिन इसमें अंत में जुड़कर उसके अर्थ में परिवर्तन कर देते हैं, उसे प्रत्यय कहते हैं। ठीक है, लिख गया? चलिए अब हम लोग इसे रिमूव करते हैं।
चलिए बच्चों, अब बात आती एग्जाम्पल की, है ना, एग्जाम्पल, ठीक है, अंत में जुड़ना है, ठीक है। तो हम लोग जब अंत में जोड़ेंगे तो चलिए पहले एक लिख लेते हैं। जैसे मान के चलिए कि लिखा हुआ है कर्ज, क्या लिखा हुआ है? कर्ज, ये मूल शब्द है। अगर मैं इसमें दार जोड़ दूं, दार, दार पड़ती है तो क्या बन जाएगा जी? कर्जदार, है ना। है? अगर लिखा हुआ है कहीं पे स्त्री, स्त्री, ठीक है, अगर मैं इसमें त्वा प्रत्यय जोड़ दूं तो क्या बन जाएगा? स्त्रीत्व बनेगा। अगर लिखा हुआ है कहीं बच्चों शील, सील, ठीक है, अगर इसमें मैं आई प्रत्यय जोड़ दूं, आई, है ना, तो सिल आई यानी कि सिलाई, ठीक है, इस तरह से जुट के बन जाएगा, ठीक है बच्चे। तो यही है प्रत्यय, समझ में आया, जो किसी भी शब्द के अंत में जुड़ता है। बेशब्दांश जो किसी शब्द के अंत में जुड़ता है उसे क्या कहते हैं? उसे कहते हैं प्रत्यय, ठीक है। जैसे कि आप लोग को मैं अभी एग्जाम्पल से समझा चुकी हूँ, सिलाई, कर्जदार, स्त्री, तो है ना, और बहुत सारे जैसे लिखावट, पढ़ावट, सजावट, है ना, और बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं ऐसे, बुढ़ापा, मोटापा, है ना, सावधानी, बोली, दूसरी, है कि नहीं, मजदूरी, ठीक है। तो अब हम लोग जो है बढ़ते हैं इसके भेद की तरफ, ठीक है। तो बच्चों प्रत्यय के दो भेद होते हैं, ठीक है। प्रत्यय के कितने भेद होते हैं जी? दो। एक होते हैं कृत और दूसरा होते हैं तद्धित, ठीक है। कृत प्रत्यय और तद्धित प्रत्यय। प्रत्यय के दो भेद होते हैं, एक कृत प्रत्यय होते हैं और एक तद्धित प्रत्यय होते हैं, ठीक है। चलिए अब हम लोग क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं बच्चों। हमारा पहला प्रश्न आपके स्क्रीन पर दिखाई दे रहा होगा, लठाइत में कौन सा प्रत्यय है? लठाइत, देखिए ये भी संधि विच्छेद की जैसे ही है, बस वैसे ही ये भी टूट जाएगा, है ना। लठाइत बताइए, त, एत, ऐत या लाठी, चार यहाँ पे प्रत्यय दिया हुआ है। तो देखिए इसको हम लोग जो संधि विच्छेद करेंगे तो ये कैसे टूटेगा? लठ, ऐत, लठ में ऐत जोड़ेंगे तो बनेगा क्या जी? लठाइत। ऐसे ही आप इसको प्रोनाउंसिएशन अच्छे से करिए तो दो बार चार बार अपने आप लिखा जाए। लठाइत, आइत, आइत, तो आयत कहाँ पे लिखा हुआ है जी? ऑप्शन नंबर सी में लिखा। इसका राइट आंसर क्या होगा जी? ऑप्शन सी होगा। ठीक है, चला जाए अब नेक्स्ट प्रश्न की ओर। प्रश्न संख्या दो, गुलाबी में कौन सा प्रत्यय है, है ना? गुलाबी में कौन सा प्रत्यय है? तो देखिए गुलाब मूल शब्द जो है बच्चों यहाँ पे गुलाब है। ठीक है, अब देखिए गुलाब में अगर हम दीर्घई को जोड़ते हैं, दीर्घई मतलब ये वाला है ना, ऐसे मात्रा इसको, तो ये बन जाएगा क्या जी? गुलाबी बनेगा बच्चों, है ना। ये दीर्घई जुटा हुआ है, ये क्या जुटा हुआ है? दीर्घई जुटा हुआ है, है कि नहीं? यानी कि इसमें कौन सा प्रत्यय लगा हुआ है? दीर्घई, ऑप्शन नंबर बी, है ना। गुलाब जोड़ दीर्घई गुलाबी, दीर्घई प्रत्यय। ठीक है, चलिए नेक्स्ट प्रश्न, प्रश्न संख्या तीन, लिखावट में कौन सा प्रत्यय है? छाटिए। लिखावट में कौन सा प्रत्यय है छाट के बताइए। वट प्रत्यय, ट प्रत्यय, आवट प्रत्यय, खावट प्रत्यय। ठीक है, बताइए लिखावट में कौन सा प्रत्यय है जी? लिख धन आवट क्या बनेगा जी? लिखावट। लिख धन आवट लिखावट, आवट, है ना। ये बनेगा बच्चों ऐसे लिख, और इसमें ऐड होगा क्या जी? आवट। तो प्रत्यय हमारा आवट है, यानी कि इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, है ना बच्चों। राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, चलिए प्रश्न संख्या चौथा, सैनिक शब्द में कौन सा प्रत्यय है? सैनिक, ठीक है, क इक दीर्घ इक निक, बताइए कौन सा प्रत्यय है जी सैनिक में? सैनिक, देखिए यहाँ पे हर से ई और क दिख रहा है जी, पता चल रहा है, एक प्रत्यय है, है ना। सैनिक में कौन सा प्रत्यय है बच्चों? एक प्रत्यय है। ठीक है, यहाँ पे हर सही और क दिया हुआ है, दिख रहा है ना। सैनिक बोलिए, ऐसे प्रोनाउंसिएशन करिए और बोलिए अच्छे से, सैनिक, इक, इक आ रहा है, है ना। यानी कौन सा प्रत्यय है? ऑप्शन नंबर जो है इसका बी जो है बच्चों करेक्ट होगा। ठीक है, और मैं बता देती हूँ, हिंदी में बहुत सारे प्रत्यय की संख्या भी बता देती हूँ। जैसे देख लीजिए कौन कौन सा प्रत्यय होता है। एक होता है बच्चों आई प्रत्यय, ठीक है, जैसे जैसे सिलाई, पढ़ाई, चतुराई जो भी हो, है ना, आवट प्रत्यय, ठीक है, आहट प्रत्यय, ठीक है, दीर्घ ई प्रत्यय, इक प्रत्यय, त्वा प्रत्यय, पा प्रत्यय, है ना, पा प्रत्यय, बुढ़ापा मोटापा, है ना, पन प्रत्यय, ठीक है, बचपन लेखक, क प्रत्यय लेखक, है ना जी, बालक, गायक, पालक, इक प्रत्यय ना, वाला, ता, एरा, दर, मतलब इतने सारे प्रत्यय होते हैं, ठीक है बच्चे। चलिए हम लोग अब अगले प्रश्न पांच नंबर में चलते हैं। सर्प में कौन सा प्रत्यय है? सर, सर्प में कौन सा प्रत्यय है बताइए। सर्प में कौन सा प्रत्यय है? देखिए आप लोग सोच रहे हैं कि मैम पीछे तो सर्प में तो सर्प खुद मूल शब्द है, सही बात है, सर्प तो खुद मूल शब्द है, लेकिन पीछे में जब कोई प्रत्यय नहीं दिख रहा है जी तो समझिए इसमें आ है। क्या होता है जी? आ प्रत्यय होता है, ठीक है, क्योंकि ना कोई मात्रा होता है तो बिना मात्रा के व्यंजन वर्ण में आ तो छुपा हुआ होता ही है, इसलिए वहां पे क्या हो जाएगा बच्चों, प्रत्यय में आ हो जाएगा, ठीक है। यानी कि इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, आ प्रत्यय। चलिए बच्चों अब हम लोग अगला प्रश्न, प्रश्न संख्या छ, धूमिल में कौन सा प्रत्यय है? धूमिल में बताइए, धूमिल में कौन सा प्रत्यय है? धूम जोड़ इल, धूमिल, ला लू इल मिल, बताइए तो कौन सा प्रत्यय होगा? मिल प्रत्यय नहीं होगा, मिल कोई प्रत्यय है ही नहीं। देखिए धूमिल, हर्षा ई और ला, यहाँ पे ध्यान से देखिए जरा सा, यानी इसका हर्षा ई और इसका ला, इल प्रत्यय है ना जी, इल प्रत्यय। धूमिल में कौन सा प्रत्यय है बच्चों? इल प्रत्यय है। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, ठीक है, कोई डॉट बिल्कुल नहीं होनी चाहिए बच्चों। जो भी प्रॉब्लम हो आपको, है ना, जो भी प्रश्न में जो है कुछ परेशानी हो तो आप लोग कमेंट सेक्शन में ज़रूर नीचे बताइए, ठीक है।
चलिए अब अगला प्रश्न है बच्चों, प्रश्न संख्या सात। मधुरिमा में कौन सा प्रत्यय है? मधुरिमा जी, रीमा, मा, इमा, मधु। मधु तो होने से रहा क्योंकि ये शुरू में है। मधुरिमा, इमा, इमा प्रत्यय है ना जी। मधुर में अगर हम लोग मधुर में देखिए, आप ही बताइए, आप लोग बताइए, मधुर में अगर हम लोग ईमा को ऐड करते हैं तो क्या बनेगा जी? मधुरिमा, ठीक है। यानी कि इसका प्रत्यय क्या होगा जी? ईमा। Option number C, option number C is the correct, ठीक है बच्चों। चलिए नेक्स्ट प्रश्न, प्रश्न संख्या आठ। किस शब्द की रचना प्रत्यय से हुई है? कहने का मतलब है कि नीचे लिखित शब्दों में से कौन जो है प्रत्यय है, बाकी में नहीं है, ठीक है। अभियोग नहीं, अभी तो उपसर्ग है जी। व्यायाम तो बी जोड़ आयाम, ये भी उपसर्ग है जी, भी उपसर्ग है। रचयिता, हाँ जी ये तो है जी, यानी कि ईता प्रत्यय, इसमें कौन सा प्रत्यय है बच्चों? ईता। सर्वनेच्छा इसमें भी नहीं है, सर्व जो है उपसर्ग है यहाँ पे, है ना, निच्छा नहीं होता, सर्व इच्छा होता या स्वेच्छा होता, ठीक है। यानी कि ऑप्शन सी जो है बच्चों, इसकी रचना किससे हुई है? प्रत्यय से हुई है, ठीक है। यानी कि यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, रचयिता। क्लियर है बच्चों? रचयिता। अब अगला प्रश्न चलिए, प्रश्न संख्या नौ। हिंदी में कृत प्रत्यय की संख्या कितनी है जी? यहाँ पे क्वेश्चन पूछ रहा है, हिंदी में कृत प्रत्यय की संख्या कितनी है? तो देखिए, जब भी कभी कृत प्रत्यय की उपसर्ग की संख्या पूछे तो ये अनडिफाइंड है बच्चों, समझ में आया? एक दो तीन चार पाँच छः ये सब नहीं है, अनगिनत है, है ना। जब तक शब्द का निर्माण होगा तब तक प्रत्यय भी बनते रहेंगे, है ना, क्योंकि ये प्रत्यय से ही तो शब्द बनते हैं। जैसे अंग्रेजी में पढ़ना है ना प्रीफिक्स और सफिक्स, वही हिंदी में उपसर्ग और प्रत्यय के रूप में पढ़ना है, तो ये अनगिनत है, ठीक है। यानी इसका राइट आंसर हो जाएगा बच्चों ऑप्शन नंबर डी, अनगिनत, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न, वृत्त धातु में न्यूल प्रत्यय लगने पर शब्द रूप क्या होगा? देखिए ये संस्कृत का क्वेश्चन है, ठीक है, लेकिन फिर भी जब आ गया क्वेश्चन तो हम लोग को बताना ही है, पढ़ना ही है, है ना। वृत्त धातु में अगर न्यूल प्रत्यय लग जाता है ना, तो यहाँ पे कौन सा शब्द का निर्माण होगा? चार ऑप्शन है जी, वृत्त, व्रत, व्रतम, व्रातम, ठीक है। चलिए बताइए क्या होगा इसका राइट आंसर। बच्चों देखिए अगर वृत्त में न्यूल प्रत्यय लगता है ना तो व्रातम होता है, ठीक है, यानी इसका ऑप्शन डी जो होगा सही होगा। क्लियर है? आप लोग को समझ में आ रही है बात? आप लोग पढ़े होंगे कि जो है स्त्री में जैसे लंग ल, जो है आ, लड प्रत्यय लगता है, पड़ता है ना जी, लाटा प्रत्यय। स्त्री में कौन सा प्रत्यय लगता है? लाटा प्रत्यय, ठीक है। चलिए प्रश्न संख्या ग्यारह, निम्नलिखित पद एक प्रत्यय लगने से बने हैं, इनमें कौन सा पद गलत है जिसमें एक प्रत्यय नहीं लगा हुआ है? बताइए, बताइए जी, कौन सा शब्द ऐसा है जिसमें बच्चों एक प्रत्यय नहीं लगा हुआ? ठीक है, देखिए बच्चों यहाँ चार ऑप्शन है, पाक्षिक, भौमिक, सामाजिक, दैविक, ठीक है। भौमिक में भी एक प्रत्यय है, भौमिक में भी है, सामाजिक में भी है, दैविक में भी है, किंतु पाक्षिक में एक प्रत्यय नहीं लगा हुआ है, ठीक है ना, है ना। पाक्षिक में जो है एक प्रत्यय नहीं लगा हुआ, समझ में आया? तो इसका राइट आंसर होगा बच्चों ऑप्शन नंबर ए, पाक्षिक, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न, प्रश्न संख्या बारह, पितृ शब्द में एक लगाने पर क्या बनेगा जी? पितृ में ई लगाएंगे तो क्या बनेगा बताइए? पितृ में जब ई लगाएंगे बच्चों तो पैतृक बनेगा। क्या बनेगा? पैतृक। और आप लोग को पता होना चाहिए कि री जो है, री है ना, उसमें हरसई की मात्रा अपने आप लग जाती है ना, री में, ठीक है। तो पैतृक, तो अब बताइए पैतृक यहाँ पे कौन सा सही लिखा हुआ है? ए ऑप्शन, बी या सी या डी। तो बच्चों इसका डी ऑप्शन जो है वो राइट है, पैतृक, है ना। यानी कि पितृ में जब हम ई प्रत्यय जोड़ेंगे तो क्या बन जाएगा जी? पैतृक बन जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न, प्रश्न संख्या तेरह, निम्नांकित में से किस शब्द में प्रत्यय का प्रयोग हुआ है? निम्नांकित में से किस शब्द में जो है प्रत्यय का प्रयोग हुआ है, है ना? बताइए। अलक, विकल, धनिक, पुलक। बताइए बच्चों, ध्यान से देखिए, अपने आप पता चल जाएगा। ना तो बच्चों अलक में हुआ है, ना विकल में हुआ, ना पुलक में हुआ, लेकिन धनिक में जो है बच्चों एक प्रत्यय का हुआ है प्रयोग। देखिए हुआ, धन में एक जोड़े तो क्या बन गया जी? धनिक। यानी कि यहाँ पे राइट आंसर जो होगा बच्चों वो ऑप्शन नंबर सी होगा, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी धनिक, एक प्रत्यय, ठीक है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न, प्रश्न संख्या चौदह। निम्नांकित में से कौन सा कृदंत प्रत्यय से बना है, है ना? निम्नांकित में से कौन सा ऐसा शब्द है जो कृत प्रत्यय से बना हुआ है, ठीक है। देखिए कृत प्रत्यय वैसे प्रत्यय को कहते हैं बच्चों जो क्रिया से बना हुआ है। किससे बना हुआ है? क्रिया से, है ना। अगर क्रिया में हम लोग प्रत्यय जोड़ देते हैं और उससे बने शब्द को हम लोग कृत प्रत्यय कहते हैं, ठीक है। तो आप लोग बताइए कि इसमें कौन सा ऐसा शब्द है जिसको जब हम अलग अलग करते हैं तो वो क्रिया में टूटता है। कृपालु, कृपालु में हम कृपा जोड़ा आलू है, तो हम सभी जानते हैं कृपा जो है क्या है जी, क्रिया नहीं है, ठीक है। यानी ऑप्शन नंबर ए भी क्या है जी, according to the question wrong है, ठीक है। दुधारू, तो दूध, दूध भी क्या है जी, क्रिया नहीं है, ये भी गलत हो गया। विकाऊ, विकाऊ, बिक, बिक मतलब बेचना, बेचना क्रिया है, वेरी रियली बेचना क्या है बच्चों, क्रिया है। यानी कि इसका तो आंसर मिल गया ऑप्शन नंबर सी में ही, बिकाऊ, ठीक है। रंगीला, रंगीला में रंग से बना हुआ, तो रंग क्या है जी, क्रिया नहीं है, है ना। समझ में आया? यानी कि इसका करेक्ट आंसर क्या होगा, ऑप्शन सी बिकाऊ। अब समझ में आया कृत प्रत्यय कि वैसे प्रत्यय जिसे क्रिया में लगाकर बनाया जाता है, है ना, या जो प्रत्यय क्रिया में लगकर अनेक शब्द का निर्माण करता है उसे कृत, कृत प्रत्यय कहते हैं। और जो शब्द संज्ञा सर्वनाम है ना, क्रिया को छोड़ करके अन्य शब्द में जो प्रत्यय लगता है उसे तद्धित प्रत्यय कहते हैं, ठीक है बच्चों। चलिए नेक्स्ट प्रश्न, प्रश्न संख्या पंद्रह, निम्नांकित में से कौन सा शब्द प्रत्यय युक्त है? है ना, निम्नांकित में से कौन सा शब्द जो है उसमें प्रत्यय लगा हुआ है? ठीक है, चार ऑप्शन है बच्चों, सजीव, पराजय, कुरूप, मलिन। ठीक है, निम्नांकित में से कौन सा शब्द प्रत्यय युक्त है बताइए। देखिए सजीव, बताइए है इसमें लगा हुआ जी? बताइए बच्चों। सजीव में नहीं लगा हुआ है क्योंकि सजीव में स उपसर्ग है, स जोड़ जीव। पराजय में भी नहीं है बच्चा क्योंकि यहाँ जो परा है, परा जोड़ जय, परा उपसर्ग लगा। कुरूप में भी कु उपसर्ग है, ठीक है, लेकिन यहाँ पे मलिन में देखिए इन प्रत्यय लगा हुआ है। कौन सा प्रत्यय लगा हुआ है जी? इन प्रत्यय लगा हुआ है, ठीक है। यहाँ पे चार है ऑप्शन, चारों को हमने ध्यान से देखा। सजीव में स प्रत्यय लगा हुआ है, पराजय में परा प्रत्यय लगा हुआ है, सॉरी उपसर्ग लगा हुआ है। सजीव में स उपसर्ग, पराजय में परा उपसर्ग, कुरूप में कु उपसर्ग, लेकिन मलिन में जो है इन प्रत्यय लगा हुआ है, इसलिए इसका right answer option number D होगा। ठीक है, इसका राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर डी होगा। चलो अब हम लोग अगले प्रश्न, प्रश्न संख्या सोलह की ओर बढ़ते हैं बच्चों। प्रत्यय संबंधी अशुद्धि को दृष्टिगत रखते हुए सही शब्द बताइए, है ना। अगर मान लिया जाए यहाँ पे चार ऑप्शन दिया हुआ है, इन चारों में कौन सा ऐसा ऑप्शन है जिसमें प्रत्यय गलत रूप से लगा हुआ है या फिर लगने के बाद वो ऐसे नहीं लिखा है। पूजनीय, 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 पूज्य, बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा बच्चों, है ना। कौन सा जो है सही होगा? तो देखिए ए भी गलत है, बी भी गलत है, डी भी गलत है, लेकिन यहाँ पे देखिए पूजनीय ऐसे लिखा था, पूजनीय, तो ये पूजनीय ऑप्शन नंबर कहाँ है बच्चों? सी में है। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी में है पूजनीय। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न, प्रश्न संख्या सत्रह।
निर्वासित शब्द में निम्नलिखित में से कौन सा प्रत्यय है? निर्वासित, निर्वासित शब्द में, है ना, निर्वासित शब्द में निम्नलिखित में से कौन सा प्रत्यय है? निर्वासित, इत प्रत्यय, सित प्रत्यय, इक प्रत्यय, इनमें से कोई नहीं। चलो बताओ। निर्वास, निर्वास ये तो दिख रहा है निर्वास, मूल शब्द यहाँ पे क्या है जी? निर्वास, ठीक है। अब यहाँ देखिए कौन सा प्रत्यय दीर्घ, ये दीर्घिकार, सॉरी हर्षिकार और ता, यानी इत प्रत्यय लगा हुआ है। कौन सा प्रत्यय लगा हुआ है? इत प्रत्यय। तो इत प्रत्यय ऑप्शन नंबर ए में है, यानी ऑप्शन नंबर ए जो है आपका करेक्ट आंसर है, ठीक है। इत प्रत्यय यानी ऑप्शन नंबर ए जो है इसका सही आंसर है, ठीक है बच्चों। चलिए अगला प्रश्न, प्रश्न संख्या अठारह, निम्नांकित में कौन सा शब्द कृदंत है? निम्नांकित में कौन सा शब्द जो है बच्चों कृदंत है, ठीक है। चार ऑप्शन दिए हैं, चतुराई, मिठास, भिड़ंत, दुधार, है ना। निम्नांकित में कौन सा शब्द कृदंत है बताइए? चतुराई, मिठास, भिड़ंत, दुधार। वही कृदंत जिसमें क्रिया में लगाने से बना हुआ है, है ना। चतुर, चतुर तो नहीं है जी, मीठ, सॉरी क्रिया, मीठा भी क्रिया नहीं है। भिड़ंत बताइए, भिड़ना मतलब क्या हुआ? किसी से लड़ना, यानी कि भिड़ जो है क्या है? भिड़ना मतलब लड़ना, है ना, तो ये क्रिया है। दुधार मतलब दूध से बना दुधार, ये तो नहीं होगा, यानी कि इसका right answer option number C होगा। कौन? भिड़ंत। भिड़ंत में कौन सा लगा हुआ है प्रत्यय? अंत प्रत्यय। भिड़ंत में अंत प्रत्यय लगा हुआ है, ठीक है, ठीक है बच्चों। अगला प्रश्न उन्नीस, सूत शब्द को स्त्रीवाचक बनाने के लिए किस प्रत्यय का उपयोग किया जाता है? सूत मतलब होता है बच्चों बेटा, सूत मतलब बेटा, और सूता मतलब बेटी होती है, ठीक है। सूता मतलब बेटी, यानी कि सूत का स्त्रीलिंग क्या हो जाएगा जी? सूता। यानी कि इसमें कौन सा प्रत्यय लगा बच्चों? आ प्रत्यय लगा। तो आ प्रत्यय यहाँ पे किस ऑप्शन में है बच्चों? बिल्कुल सही, बी ऑप्शन में, यानी कि इसका राइट आंसर होगा बी, ठीक है। अब बढ़ते हैं हम लोग नेक्स्ट प्रश्न, प्रश्न संख्या बीस।
अनुज शब्द को स्त्रीलिंग, अनुज शब्द को जो है, है ना, अनुज शब्द का जो है हम लोग जो है स्त्रीवाचक बनाने के लिए आप किस प्रत्यय का प्रयोग करें, ठीक है। अनुज का बताइए किसका करेंगे जी? चलिए बताइए। अनुज का, अनुज का मतलब होता है बच्चों छोटा, है ना, अनुज का मतलब होता है, अनुज का मतलब होता है छोटा, ठीक है। तो अनुज शब्द का स्त्रीलिंग, तो अनुज का स्त्रीलिंग होता है बच्चों अनुजा, ठीक है, अनुज का स्त्रीलिंग अनुजा, यानी कि कौन सा प्रत्यय लग गया जी? आ प्रत्यय, आ प्रत्यय, कौन सा प्रत्यय लग गया? आ प्रत्यय। आ प्रत्यय आपके किस ऑप्शन में, ए बी सी या डी में, बताइए। तो बी में है, यानी कि इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, है ना, आ, ठीक है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न, प्रश्न संख्या इक्कीस, लेखक शब्द के अंत में कौन सा प्रत्यय, लेखक शब्द के अंत में कौन सा प्रत्यय लगा हुआ है, ठीक है। लेखक शब्द के अंत में कौन सा प्रत्यय लगा हुआ है? चार ऑप्शन है बच्चों, ए बी सी और डी, है ना। लेखक कौन सा लगा हुआ है जी, बताइए। का, इक, आक, अक, चार ऑप्शन है बच्चों, ध्यान दीजिए ध्यान से। लेखक, अक, लेखक, है ना, ऐसा लग रहा है कि लेख में जो है हम लोग आ का आ का हलंत प्रत्यय जोड़ते हैं तो क्या बन रहा है जी, लेखक, ऐसा लग रहा है, यानी कि इसमें अक प्रत्यय है। कौन सा प्रत्यय बच्चों? अक। अक प्रत्यय किसमें? ऑप्शन नंबर डी में, option D is the best, ठीक है। ऑप्शन डी जो होगा बच्चों यहाँ सही होगा, है ना, क्योंकि लेखक में अक प्रत्यय लगा हुआ, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न, प्रश्न संख्या बाईस, जो धातु या उपसर्ग शब्द के अंत में जोड़ा जाए उसे क्या कहेंगे? उपसर्ग कहेंगे, प्रत्यय कहेंगे, अव्यय कहेंगे या समास कहेंगे, क्या कहेंगे उसको? तो उसको बच्चों प्रत्यय कहेंगे। उसे क्या कहेंगे? प्रत्यय, यानी ऑप्शन बी जो है इसका राइट आंसर होगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न, लचकीला, लचकीला में कौन सा प्रत्युक्त प्रत्यय है बताइए। लचकीला में जो है बच्चों कौन सा प्रत्यय लगा हुआ है, है ना। लचक जोड़ ईला लचकीला, देखिए लचक, इसमें दीर्घई ला, ये प्रत्यय लगा हुआ है लचकीला, है ना। तो दीर्घई ईला किसमें है जी? ऑप्शन नंबर सी में है। ऑप्शन सी तो क्या हो जाएगा आप लोग का? सही हो जाएगा, ठीक है, राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न चौबीस नंबर, जो धातु या शब्द के शुरू में जोड़ा जाता है, जो धातु या शब्द शुरू में जोड़ा जाता है उसे क्या कहते हैं बताइए। आप लोग पढ़ चुके हैं जी, ये मत बोलिए कि नहीं पढ़े हैं। जो धातु या शब्द है ना शुरू में जोड़ा जाता है उसे क्या कहते हैं? अंत में जोड़ा जाता है वो तो प्रत्यय है, लेकिन जो शुरू में जोड़ा जाता है बच्चों उसको क्या कहते हैं? उपसर्ग कहते हैं। Option C is the right answer, ठीक है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न पच्चीस, बहाव शब्द में प्रयुक्त प्रत्यय कौन सा है? बहाव शब्द में प्रयुक्त प्रत्यय कौन सा होगा? बहाव, वह, हाव, आओ, आवा, बताइए। देखिए जी बह, ठीक है, बह तो हो गया, अजोड़ आओ, क्या बन गया बच्चों? बहाव, समझ में आया? बह जोड़ आप क्या बन गया? बहाव, ठीक है, यानी कि option C is the right. आप किसमें है जी? आप, आप जो है ऑप्शन यहाँ पे किसमें है? ऑप्शन सी में है, है ना, यानी कि आओ प्रत्यय लग गया, बहाव में आओ प्रत्यय, ठीक है। तो चलिए बच्चों, आज का हमारा सेशन जो है उपसर्ग से संबंधित है, है ना। आज का जो सेशन होगा उसमें सारे प्रश्न जो है उपसर्ग से होंगे और हम लोग आज पढ़ेंगे कि उपसर्ग किसे कहते हैं, है ना, और हम लोग जो है अपनी भाषा में कितने प्रकार के उपसर्ग का जो है प्रयोग करते हैं, ठीक है। तो चलिए अब हम लोग अपने चैप्टर की तरफ पढ़ते हैं, है ना, आज के क्लास की तरफ। तो फर्स्ट ऑफ ऑल बच्चों कि उपसर्ग होता क्या है, है ना, कहते किसे हैं, उपसर्ग किसे कहते हैं, ठीक है। आप लोग को हेडिंग दिखाई दे रहा होगा, उपसर्ग किसे कहते हैं, यानी हेडिंग हमारा आज का है उपसर्ग, ठीक है। उपसर्ग किसे कहते हैं, तो देखिए वे शब्दांश, अगर मैं यहाँ लिखना चाहूँ तो लिख सकती हूँ, आप लोग ऐसे सुन के जल्दी जल्दी लिख लो। वे शब्दांश जो किसी, सॉरी जो छूट गया यहाँ पे, जो किसी, है ना, वे शब्दांश जो किसी शब्द के शब्द के शुरू में जुड़कर, शुरू में जुड़कर अर्थ परिवर्तन कर दे, है ना, अर्थ परिवर्तन कर दे, करे, उसे उपसर्ग कहते हैं, ठीक है। वे शब्दांश, शब्दांश का मतलब हुआ शब्द का छोटा सा अंश, है ना, शब्द का छोटा सा टुकड़ा, ठीक है। वे शब्दांश जो किसी भी शब्द के शुरू में जुड़े, शुरू मतलब समझते हैं ना, पहले, है ना, शुरू में जुड़ करके जो है उसके अर्थ में परिवर्तन ला दे, उसको क्या कहते हैं जी, उपसर्ग कहते हैं, ठीक है। जैसे देख लो, यहाँ पे एग्जाम्पल लिखती हूँ मैं, यहाँ पे मैं क्या लिखी बच्चों, ज्ञान लिखी, है ना। ज्ञान का अर्थ क्या होता है जी, ज्ञान का अर्थ होता है जिसके पास आ, कहने का मतलब है शिक्षा जो प्राप्त कर चुका है ना, हाँ? ज्ञान का अर्थ शिक्षा भी होता है, है ना। कहने का मतलब है कि ज्ञान जो है एक अपने आप में जो है मीनिंगफुल वर्ड है, ठीक है। लेकिन इसके पहले अगर हम आ लगा देते हैं, ठीक है, तो क्या बन गया जी, अज्ञान। अब बताइए, अज्ञान का मतलब तो होता है मूर्ख, और ज्ञान का मतलब होता था चालाक, होशियार, है ना जी, बुद्धिमान। तो सोचिए, ये एक शब्दांश, शब्द का टुकड़ा आ लगा देने से जो है ये पूरे का पूरे जो वर्ड था इसका अर्थ क्या हो गया, चेंज हो गया, ठीक है। तो अब ज्ञान से बन गया क्या, अज्ञान। समझ में आया? इस तरह हम कह सकते हैं कि उपसर्ग जो है किसी भी शब्द के जुड़, शुरू में जुड़कर अर्थ को परिवर्तन कर देता है, ठीक है बच्चों। तो अब हम लोग पढ़ेंगे हिंदी में कुछ महत्वपूर्ण उपसर्ग, है ना। देखिए हम उपसर्ग यहाँ पे कुछ उपसर्ग के बारे में बता देते हैं आप लोग को। जैसे देखिए बच्चों, उपसर्ग जो है वो हिंदी में भी होते हैं, कुछ उर्दू के भी होते हैं, है ना, यानी कि मूलतः जो फारसी के होते हैं, संस्कृत से भी आते हैं, ठीक है। और कुछ हम लोग जो है इंग्लिश का भी यूज़ करते हैं। जैसे हिंदी में पोस्ट ऑफिस लिखना रहता है तो पोस्ट, है ना, तो शुरू में जो पोस्ट लगा वो क्या हुआ, इंग्लिश का ही ना हुआ जी, उपसर्ग, है ना। ऑफिस के पहले लग गया क्या, पोस्ट ऑफिस, ठीक है। हेड टीचर अगर लिखते हैं मान लीजिए, तो टीचर के पहले हेड लिखा गया, है ना, है? Head sir, head teacher, head quarter, है ना, हेड मिनिस्टर, क्या समझ में आया।
तो इस तरह से कुछ उपसर्ग जो है हम लोग हिंदी का भी यूज करते हैं, कुछ अंग्रेजी का भी यूज करते हैं, कुछ उर्दू का भी यूज करते हैं, ठीक है। लेकिन पढ़ना हमें है मूलतः हिंदी का, मेन रूप से पढ़ना है हिंदी का। तो चलिए हिंदी में कौन कौन से उपसर्ग है। सबसे पहला आ उपसर्ग है। आ उपसर्ग से बने शब्द अधर्म, ठीक है, अथाह, ठीक है, अति, अति से बना हुआ शब्द जी बताइए, अति से क्या होगा? अतिचार, अत्याचार, है ना, अतिक्रमण, ठीक है। ऐसे बहुत सारे उपसर्ग हैं, मैं उपसर्ग के बारे में बता देती हूँ। अधि, आप लोग को मैं पांच उपसर्ग देती हूँ, आप लोग इन पांचों से जो है पांच पांच शब्द बना के लाना है, ठीक है। सबसे पहला, सबसे पहला आप लोग को लाना है बच्चों स्व से, ठीक है। स्व के बाद नी से, ठीक है, नी के बाद अभी से, अभी के बाद परी से, और परी के बाद अन से, ठीक है। इतना उपसर्ग आप लोग को बना करके लाना है, ठीक है। चलिए अब हम लोग प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं बच्चों। प्रश्न संख्या एक, सम उपसर्ग से बना है, इसमें कौन जो है सम उपसर्ग से बना है बताइए। निम्नलिखित में से कौन सम उपसर्ग से बना है? तो आप लोग को अगर संधि विच्छेद आता होगा तो इस सारे शब्द को संधि विच्छेद करके तोड़िए, है ना। देखिए सबसे शुरू वाला जो शब्द है, यहाँ चार ऑप्शन दिया हुआ है, संयोग, सुकर्म, स्वयंसेवक और संतान, ठीक है। तो सबसे शुरू का जो शब्द है संयोग, है ना, अगर हम इसका संधि विच्छेद करते हैं तो पता है कैसे टूटेगा? सम धन योग, है ना, यानी कि योग में कौन सा लगा हुआ है जी उपसर्ग? तो सम उपसर्ग लगा हुआ है, ठीक है। तो इसका ऑप्शन ए जो हो जाएगा बच्चों, क्या हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा, option A is the right, ठीक है। ऑप्शन ए जो होगा इसका बच्चों क्या होगा? राइट आंसर होगा।
संयोग, ठीक है। सम उपसर्ग से बना शब्द संयोग, ठीक है। चलिए दो नंबर, अल किस भाषा का उपसर्ग है? अल किस भाषा का उपसर्ग है? ऑप्शन ए है बच्चों हिंदी, बी उर्दू, सी फारसी, डी अरबी, ठीक है। अल हिंदी का तो नहीं है बच्चों, उर्दू, फारसी और अरबी, है ना। इन तीनों में मैं बता दूं बच्चों कि जो है अल जो है अरबी का है। अल किस उपसर्ग, अल किस भाषा का है शब्द है? अरबी का, ठीक है। हाँ ठीक है, अल किसका है जी? अल से कोई बनाना हो शब्द तो क्या बनाओगे? अलविदा, है ना। अल से अलविदा बनेगा, ठीक है बच्चों। हम लोग चलते हैं नेक्स्ट प्रश्न तीन, नादान में ना उपसर्ग किस भाषा से आया है? नादान में जो ना उपसर्ग है, ना जोड़ दान, नादान, वो किससे आया है, है ना, बताइए। हिंदी, उर्दू, फारसी, संस्कृत। देखिए हिंदी और संस्कृत का ये नहीं है, ठीक है, हिंदी और संस्कृत का ये नहीं है, कंफर्म नहीं है हिंदी और संस्कृत का, बाकी उर्दू और फारसी में। तो बच्चों जो यहाँ पे नादान शब्द है ये खुद फारसी शब्द है, ठीक है। तो इसका मतलब है ये जो उपसर्ग है ये भी कहाँ का है जी? फारसी है। किस भाषा से आया है बच्चों? फारसी भाषा से आया, ठीक है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न, प्रश्न संख्या चार, बदबू में कौन सा उपसर्ग प्रयुक्त है? बदबू में कौन सा उपसर्ग प्रयुक्त है बताइए। बदबू में कौन सा उपसर्ग प्रयुक्त है? व, व, वद, वे, बा। देखिए हम लोग इसको पहले तोड़ना जानेंगे, ठीक है। अगर हम इसको तोड़ते हैं तो देखिए कैसे टूटता है ये। बद धन बू, बद और बू में टूटेगा। बू का मतलब ऐसे भी क्या होता है जी? गंदा चीज, है ना। बू मतलब गंध आना, ठीक है। बू का मतलब क्या होता है? किसी चीज की गंध आना, उसको बू बोलते हैं, ठीक है। और बद मतलब गंदा, ठीक है। बदबू का मतलब क्या हो गया? गंदा, है ना। तो बद, इसमें कौन सा उपसर्ग प्रयुक्त हुआ है बच्चों? बद, यानी option B is the correct answer, ठीक है। चलिए नेक्स्ट पाँच नंबर, उनचास में कौन सा उपसर्ग है जी? तो सारे बच्चे बता देंगे फटाफट। उनचास में कौन सा उपसर्ग है? उन धन चास, है ना, उनचास, उ है, उत है, उन है, या इनमें से कोई नहीं। चलो बता, उनचास में कौन सा है बच्चों? बिल्कुल राइट, वेरी नाइस, इसमें है उन, है ना, इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, ठीक है, उन, और इधर बन गया चास, है ना, चास अपने आप में एक मीनिंगफुल वर्ड है, और इसके पहले लग गया क्या जी, उन। उन का मतलब होता है न्यून, कम, है ना, यानी कि चास में एक कम, क्या बन गया जी, उनचास, उनचालीस, समझ में आया, उनसठ, उनहत्तर, समझ में आया, उन का मतलब ही होता है न्यून, ठीक है। छः नंबर, निम्नलिखित शब्द में से किस शब्द में उपसर्ग नहीं लगा हुआ है? तो सही बात है भाई, बताइए किसमें नहीं लगा हुआ है जो? विनाश, अधिशासी, प्रशंसा, प्रत्याशा, चार ऑप्शन है जी, किसमें उपसर्ग नहीं लगा हुआ है? तो देखिए अधिशासी में कौन सा उपसर्ग है बच्चों, ये ध्यान दीजिए, अधिशासी में अधि, अधि उपसर्ग है, ठीक है। प्रशंसा में प्र है, है ना, विनाश में भी है, ठीक है, प्रत्याशा में, ओ सॉरी, प्रशंसा में नहीं है बच्चों, प्रशंसा में जो है कोई उपसर्ग नहीं लगा हुआ, ठीक है, प्रशंसा, समझ में आया? प्रत्याशा में लगा हुआ है जी प्रति उपसर्ग, प्रति जोड़ आशा, क्या बन जाएगा बच्चों, प्रत्याशा। विनाश में तो बी है ही, ठीक है, अधिशासी में अधि है, लेकिन प्रशंसा में उपसर्ग नहीं लगा हुआ। अगर तुम सोचते हो कि हम प्र को अलग कर देंगे और संसा अलग कर देंगे तो ये सही नहीं होगा, संसा का मतलब कोई शब्द नहीं होता है, ठीक है, इसलिए इसका राइट आंसर होगा बच्चों ऑप्शन नंबर बी, प्रशंसा, ठीक है। अब हम लोग चलते हैं नेक्स्ट क्लास, सॉरी नेक्स्ट प्रश्न सात नंबर, क्रय शब्द में कौन सा उपसर्ग लगाने से उसका अर्थ विपरीत हो जाएगा? क्रय का मतलब होता है खरीदना जी, ठीक है। आप बताइए क्रय मूल्य का उल्टा क्या होता है जी, ये आप लोग भी पढ़े होंगे।
है ना। चलिए बताइए, चार ऑप्शन है, अन, आ, प्र, वी, है ना। क्रयमूल का उल्टा होता है विक्रय, क्रय का उल्टा होता है विक्रय, यानी कि क्रय में अगर हम बी उपसर्ग लगा देते हैं बच्चों, है ना, तो इसका उल्टा अर्थ निकल जाएगा विक्रय। विक्रय मतलब बेचना, यानी कि इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, कोई प्रॉब्लम? बिल्कुल नहीं। नेक्स्ट, निम्नलिखित में उज्जवल में कौन सा उपसर्ग है? उज्जवल में कौन सा उपसर्ग है? चार ऑप्शन है, उज, उ, उप, उत, है ना। तो किसी को अगर आता है संधि विच्छेद करने तो इसका संधि विच्छेद करके देखो एक बार। उज्जवल का संधि विच्छेद होता है बच्चों उत जोड़ ज्वल, उत जोड़ ज्वल, है ना। अब बताइए उत जोड़ ज्वल यानी इसमें कौन सा उपसर्ग लग गया जी? इसमें कौन सा उपसर्ग लग गया? तो उपसर्ग लग गया इसमें उत, है ना। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? वेरी नाइस, उत। बहुत अच्छा, इसका राइट आंसर होगा उत, है ना। उत उपसर्ग से बना उज्जवल। ठीक है, यही सब क्वेश्चन पूछते हैं एग्जाम में बच्चों, है ना, जिससे बच्चे अच्छे से आसानी से नहीं पकड़ पाए। समझ में आया? आप लोग सोच रहे हैं उज लगा हुआ है शुरू में, तो कहीं नहीं उज तो नहीं होगा, ऐसा नहीं है। ठीक है, इसका हम लोग संधि विच्छेद करेंगे और मूल शब्द को जितना प्रयास हो सके इसके मूल संरचना को देखना शुरू समझेंगे, है ना, जरूरी समझेंगे। चलिए प्रश्न संख्या नौ, परिमाप में उपसर्ग बताइए जी। परिमाप, उपसर्ग और प्रत्यय क्या है? किसी शब्द को आप लोग दो से तीन बार उसको ढंग से पढ़ लेते हो, जैसे परिमाप को हम मुंह से ही तोड़ देंगे, आप लोग भी तोड़ दो। परिमाप, परिमाप। अब बताओ इसमें कौन सा उपसर्ग लगा हुआ है? परि, प, प्र या परा। परिमाप, शुरू में क्या आ रहा है? परि आ रहा है, तो परि उपसर्ग रहेगा, यानी कि इसका right answer option number A. ठीक है, कोई प्रॉब्लम है जी? बिल्कुल नहीं। चलिए अगला प्रश्न दस, प्रख्यात में उपसर्ग को छाटिए। प्रख्यात में कौन सा उपसर्ग है? देखो इसको इसमें भी छट जाएगा, चार ऑप्शन यहाँ पे दिया हुआ है, पर, प्र, प्री, परा, है ना। और इसका भी देखो ऐसा ही है, बताओ। प्रख्यात, प्रख्यात है ना, प्रख्यात, ध्यान से देखो, प्रख्यात, प्रख्यात यानी कि प्र, है ना जी। यहाँ पे देख सकते हो आप लोग, प्र अलग है और ख्यात एक अपने आप में क्या है जी, शब्द है, है ना। और प्र क्या है, उपसर्ग है। तो मैं अभी भी बता चुकी हूँ कि प्र क्या है, उपसर्ग है, इसलिए इसका राइट आंसर होगा बच्चों ऑप्शन नंबर बी, प्र ख बी, है ना, प्रख्यात। ठीक है, चलिए नेक्स्ट प्रश्न ग्यारह, बेइंसाफी में प्रयुक्त प्रत्यय कौन सा है? बेइंसाफी, है ना, बेइंसाफी, ध्यान से देखिए अपने आप बन जाएगा, बेइंसाफी, ठीक है, वे इंसाफी, देखो यहाँ पे बे, ठीक है, और इधर इंसाफी। इंसाफ तो हम सब जानते हैं कि अपने आप में शब्द है जी, इंसाफी एक अलग शब्द है, इसमें बे लगा हुआ है, पापा वाला बा। तो देखिए, तो इसमें चार ऑप्शन दिया हुआ, बगैर बे इन बेइंसाफ वे कोई नहीं। तो बे कोई ऑप्शन में है बच्चों? बे कोई ऑप्शन में है ही नहीं, डी में वे है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बच्चों ऑप्शन नंबर डी, इनमें से कोई नहीं। ठीक है, इसलिए क्योंकि बे जो है, ये जो शब्द है बे, ये जो शब्द है बे, है ना, ये कहीं पे लिखा ही नहीं है इस सब में से। ठीक है, चलो बारह नंबर, निम्नलिखित में से उपसर्ग रहित शब्द कौन सा है? उपसर्ग रहित मतलब जिसके में कोई उपसर्ग नहीं हो, ठीक है, ऐसा कौन सा शब्द है बताइए। चार ऑप्शन है, कुलीन, सुदर्शन, विनम्रता, निर्बल। ठीक है, हम लोग सबको तोड़ना शुरू करेंगे। कुलीन को तोड़ेंगे सबसे पहले, कुली, कुल, धन, इन। ठीक है, सुदर्शन का सु, उसके बाद और विनम्रता का वी, निर्बल का नि। यानी कि बच्चों यहाँ पर जो है ऑप्शन ए कुल, कुल तो उपसर्ग नहीं है जी, कुल एक शब्द है, इन उपसर्ग इन प्रत्यय है, यानी कि ऑप्शन ए का जो है और राइट आंसर है, ठीक है। ऑप्शन ए जो है बच्चों वो क्या है, राइट आंसर है, ठीक है। यानी कि कुलीन जो है इसमें कोई उपसर्ग नहीं लगा हुआ है, यानी कि कुलीन इसका क्या होगा, राइट आंसर होगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न तेरह, कौन सा टपसर्ग आचार शब्द से पूर्व लगने पर उसका अर्थ जुल्म हो जाता है? बताइए। आचार के पहले अगर हम उसको लगाते हैं तो उसका अर्थ क्या हो जाएगा, जुल्म। यहाँ पे टपसर्ग लिख दिया बच्चों, उपसर्ग होगा, ध्यान देना। इसमें कौन उपसर्ग आचार के पहले लगाएंगे तो उसका अर्थ जुल्म हो जाएगा। अन नीर अति दूर, अन को लगाएंगे तो अनाचार, ये तो नहीं होगा जी। नीर को लगाएंगे निराचार, अगर अति को लगा देते हैं बच्चों तो क्या हो जाएगा, अत्याचार, है ना। और यदि लगा देते हैं दूर को तो दुराचार, ठीक है। लेकिन यहाँ पे जुल्म पूछ रहा है, है ना, तो अति को लगा देते हैं। अगर अति को लगाते हैं बच्चों, अति धन आचार, अति में आचार को अगर हम ऐड करते हैं तो बन जाएगा क्या जी, अत्याचार। अत्याचार का अर्थ क्या होता है बच्चों, जुल्म होता है। यानी कि इसका राइट आंसर हो गया ऑप्शन नंबर सी, है ना। इसका राइट आंसर क्या हो गया जी, ऑप्शन नंबर सी, ठीक है, अत्याचार। प्रश्न संख्या चौदह, निम्नांकित में से किसी किस शब्द में उपसर्ग का प्रयोग हुआ है? निम्नांकित में से किस शब्द में उपसर्ग का प्रयोग हुआ है? विकास, विवाद, सुंदर, भारतीय। निम्नांकित में से किस शब्द में उपसर्ग का प्रयोग हुआ है? बताइए। विकास, विवाद, सुंदर, भारतीय।
जोड़ लीजिए, है ना। विकास, विकास, ऐसा तो नहीं टूट रहा है। विवाद, विवाद, हाँ जी ये तो टूट रहा है विवाद, यानी इसमें बी उपसर्ग है, सुंदर भी नहीं है, भारतीय में तो प्रत्यय लगा हुआ है। यानी कि बच्चों यहाँ पे जो है विवाद, देखिए विवाद टूट रहा है बी और बाद में, है ना, बी और बाद में। सो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी। समझ में आया? Right answer option number B, विवाद, ठीक है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न पंद्रह, जो शब्दांश शब्द के आदि में, आदि मतलब शुरू में, आदि मतलब प्रारंभ, प्रारंभ में शब्द के पहले जुड़कर अर्थ को परिवर्तित कर देते उन्हें क्या कहते हैं? मैं शुरू में बता चुकी हूँ, वे शब्दांश जो किसी शब्द के शुरू में जुड़कर उसका अर्थ परिवर्तन कर देते हैं उसे क्या कहते हैं बच्चों? अव्यय, प्रत्यय, सर्वनाम या उपसर्ग, क्या कहते हैं बताइए? बिल्कुल सही, सारे बच्चे का सही जवाब आ रहा है, वेरी नाइस। हंड्रेड में आउट ऑफ नाइन्टी आ रहा है भाई, नाइन्टी टू आउट ऑफ हंड्रेड। चलिए इसका राइट आंसर होगा उपसर्ग, ठीक है। इसका राइट आंसर क्या होगा बच्चों? उपसर्ग। इसका राइट आंसर होगा उपसर्ग, ठीक है। यानी कि उपसर्ग जो है पहले जुटता है, किसी शब्द के पहले जुटता है, है ना। अब चलिए प्रश्न संख्या सोलह में, गमन शब्द को विपरीतार्थक बनाने के लिए आप किस उपसर्ग का प्रयोग करेंगे, है ना। गमन, ठीक है, गमन मतलब होता है जाना, ठीक ना। अब कह रहा है इसका विलोम बनाना है, तो बताइए इसका विलोम, जाना मतलब आना, जाना का तो विलोम आना ही होगा ना। तो सोचो कि गमन मतलब जाना होता है तो आना का क्या होगा। गमन में निम्नलिखित में अनुगमन, पहला ऑप्शन है अनुगमन, तो अनुगमन तो नहीं होगा, प्रतिगमन नहीं, आगमन, उपगमन। तो देखिए बच्चों यहाँ पर अगर हम ऑप्शन सी वाला जो आ है, है ना, अगर आ लगाते हैं गमन में, ठीक है, तो बनता आगमन। और आप लोग को पता होगा कि आगमन का मतलब क्या होता है, आना। आगमन का अर्थ क्या होता है, आना। वर्षा ऋतु का आगमन हो चुका है, है ना, हमारे घर मेहमान का आगमन हो चुका है, ठीक है। आगमन मतलब आना और गमन मतलब जाना, यानी कि इसका जो राइट आंसर होगा वो ऑप्शन नंबर सी होगा, ठीक है। इसका राइट आंसर क्या होगा जी, ऑप्शन नंबर सी होगा, है ना।
ठीक है बच्चों, चलिए नेक्स्ट प्रश्न सत्रह, आमिष को विपरीतार्थक बनाने के लिए आप किस प्रयोग उपसर्ग का प्रयोग करेंगे, है ना। आमिष बताइए, तो चार ऑप्शन है, प्र, अनु, ई, सी ऑप्शन गलत है, एफ है ना, उसके बाद है प्रति, ठीक है, बताइए बताइए जी, बताइए बच्चों। आमिष का मतलब होता है मांसाहारी, है ना, आमिष का मतलब मांसाहारी, ठीक है। और आमिष का उल्टा अगर हम लोग बनाना चाहेंगे तो बच्चों होगा ये निरामिष, ठीक है, निरामिष, यानी कि इसमें नीर उपसर्ग लगेगा। तो देखिए तो इसमें कहीं ऑप्शन में दिया हुआ है नीर उपसर्ग, निरामिष का मतलब होता है शाकाहारी, ठीक है, तो किसी ऑप्शन में दिया हुआ है, नहीं दिया हुआ है, ठीक है। सो आप लोग ये जानकारी के लिए जान लो कि नीर उपसर्ग जब लगाएंगे आमिष के पहले तो बनेगा निरामिष, ठीक है। तो आमिष का उल्टा बनाने के लिए हम लोग नीर उपसर्ग का प्रयोग करेंगे, समझ में आ रही है बात। तो जो नीर उपसर्ग है वही सही है। तो नीर इसमें आंसर नहीं दिया हुआ है, कोई बात नहीं, आंसर नहीं है ऑप्शन में, तो बस हम लोग जान लेंगे। चलिए हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर अट्ठारह, मूल धातु से पूर्व जिन शब्दों का प्रयोग किया जाता है उसे क्या कहते हैं। सेम चीज, किसी शब्द के पहले या धातु के पहले, है ना, जो प्रयोग किया जाता है उसे क्या कहते हैं, बताइए। चार ऑप्शन है बच्चों, प्रत्यय, उपसर्ग, रस, इनमें से कोई नहीं। तो जाहिर सी बात है जब पहले कह रहा है तो उपसर्ग होगा, ध्यान नहीं देना है किसके पहले नहीं पहले, सीधा पहले कह रहा है उपसर्ग, यानी ऑप्शन बी इज द इसका जो है करेक्ट, ठीक है। चलिए उन्नीस नंबर, अस्पृश्य शब्द को विलोम बनाने के लिए आप किस उपसर्ग का प्रयोग करेंगे, है ना। अस्पृश्य, अस्पृश्य का मतलब क्या होता है जी, छुआछूत, है ना जी। तो अस्पृश्य, उसके आगे आपको जो है उसका विलोम बनाना है। तो अस्पृश्य का उल्टा क्या होता है, अस्पृश्य होता है बच्चों। तो इसमें क्या उपसर्ग लगेगा, प्र, तो प्रस्पृश्य हो जाएगा, नहीं, अनुस्पृश्य नहीं, अपृश्य, अस्पृश्य, गुड, कुस्पृश्य ये गलत होगा। यानी कि उन्नीस का जो है बच्चों ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, आ, सी सही होगा, है ना, अस्पृश्य।
देखिए जैसे अस्पृश्य का मतलब छुआ हुआ है ना जी, लेकिन अगर इसके पहले आ लग गया तो क्या बन गया? अस्पृश्य, यानी कि इसका right answer option number C होगा। ठीक है, इसका right answer option number C अस्पृश्य। ठीक है, चलिए बीस, प्रयुत्पन्नमति शब्द में कौन सा उपसर्ग लगा हुआ है? प्रयुत्पन्नमति में कौन सा उपसर्ग लगा हुआ है बताइए, बताइए। अध्य, प्रति, प्रत्यु, इनमें से कोई नहीं। तो नहीं पता, पहले इसका हम लोग संधि विच्छेद कर दें। इसका संधि विच्छेद होगा बच्चों प्रति जोड़ प्रति जोड़ उत्पन्नमति, ठीक है, प्रति जोड़ उत्पन्नमति यानी कि हो जाएगा प्रत्युत्पन्नमति। ठीक है, यानी कि इसमें कौन सा उपसर्ग लगा जी? प्रति उपसर्ग लगा, है ना। तो इसका राइट आंसर होगा बच्चों ऑप्शन नंबर बी, प्रति उपसर्ग। जैसे अतिचार में क्या लगा? अति जोड़ाचार, अत्याचार, है ना। उसी तरह से प्रत्युत्पन्नमति में जो है प्रति उपसर्ग लगेगा। अभी यहाँ पे एक सेम क्वेश्चन अगर आ जाता है बच्चे, प्रत्येक, इसमें कौन उपसर्ग लगेगा? सेम उपसर्ग लगेगा, प्रति, है ना। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न इक्कीस नंबर, अध्यादेश में प्रयुक्त उपसर्ग कौन सा? अध्यादेश में कौन सा उपसर्ग है? अध्य, अधि, अध्या, अधि, है ना। अध्यादेश में प्रयुक्त उपसर्ग कौन सा है? अध, अधि, अध्या, अधि, बताइए। यहाँ चार ऑप्शन है बच्चों, बताइए जल्दी से फटाफट। देखिए मैं तोड़ती हूँ पहले अध्यादेश को बच्चों, ये टूटेगा अधि धन आदेश, इसका संधि विच्छेद यही होगा। ठीक है, अधि धन आदेश, यानी कि इसमें कौन उपसर्ग लगा जी? अधि, है ना। तो अधि किसमें है जी? ऑप्शन नंबर बी में, तो इसका बी करेक्ट आंसर होगा। ठीक है बच्चों, चलिए अगला क्वेश्चन, प्रश्न संख्या बाईस, उपहार में कौन सा उपसर्ग है? बहुत आसान है जी। उपहार, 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 बताइए। प्र अ अन उप, उपहार है ना जी। तो क्या लगेगा इसका राइट आंसर? क्या होगा बच्चे इसका right answer? Option number D, यानी इसमें उप उपसर्ग है। कौन सा उपसर्ग है जी? उप। उप में हार जुट गया है, उपहार। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न संख्या तेईस। चीर आयु में कौन सा उपसर्ग है? चीर आयु में कौन सा उपसर्ग है? तो चलिए इसका हम लोग जो है क्या करते हैं, संधि विच्छेद करते हैं चिरायु का। तो बच्चों संधि विच्छेद इसका हुआ चीर धन आयु, चीर धन आयु, ठीक है, चीर धन आयु, यानी कि इसमें कौन सा उपसर्ग लगा हुआ है जी? चीर। तो चीर कितने नंबर में है? ऑप्शन नंबर बी में, यानी कि इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, चीर, चिरायु। ठीक है, अब अगला प्रश्न, प्रश्न संख्या चौबीस। संस्कार शब्द में जो है बच्चों, है ना, संस्कार शब्द में कौन सा उपसर्ग लगा हुआ है? संस्कार में कौन सा उपसर्ग लगा हुआ है? सम, संस, संस, संस। देखिए हम लोग इसका संधि विच्छेद करेंगे, ठीक है, इसका संधि विच्छेद करेंगे, इसका संधि विच्छेद होगा सम प्लस कार, संस्कार, ठीक है, सम जोड़कार संस्कार। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा जी ऑप्शन नंबर ए, है ना, संस्कार। ठीक है, चलिए अब हम लोग बढ़ते हैं अगले प्रश्न, प्रश्न संख्या पच्चीस। अनुवाद में कौन सा उपसर्ग है? अनुवाद, अनुवाद, अ औ अन अनु, तो अनुवाद है जी। तो देखिए ये कैसे टूटेगा जी? अनु और इधर बाद, यानी अनुवाद में कौन सा उपसर्ग लगा हुआ है? अनुपसर्ग है ना, यानी कि इसका right answer option number D. ठीक है बच्चों, समझ में आया आज का उपसर्ग? तो उपसर्ग तोड़ने के लिए अगर आप मूल शब्द को निकाल लेते हो संधि विच्छेद के माध्यम से, है ना, तो आपको जरक भी जो है परेशानी नहीं होगा, है ना। बाकी तो हम जो देख रहे हैं सामने से जो दिख ही रहा है नंगी आंखों से, लेकिन बहुत सारे ऐसे क्वेश्चन थे जो हमारे संधि से ही सॉल्व हो रहे थे, है ना। इसलिए बच्चों इस संधि को जानना बहुत इंपॉर्टेंट है। सो बच्चों हमारा अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या तीस, ठीक है।
क्या कह रहा है इस प्रश्न में? कह रहा है कि इनमें कौन सी क्रिया सकर्मक क्रिया का उदाहरण है ना? निम्नलिखित में कौन सी क्रिया जो है बच्चों सकर्मक क्रिया का उदाहरण है? पहला ऑप्शन है ठहराना, बी है रोना, सी टूटना और डी गिरना। ठीक है, तो बताइए बच्चों, आप सभी बताइए जल्दी से इसका राइट आंसर क्या होगा? सकर्मक क्रिया है ना। सकर्मक क्रिया किसे कहते हैं जी? जो कर्म के साथ रहता हो, है ना, मतलब जिसको कर्म के साथ हम एडजस्ट कर सकते हैं, वैसे क्रिया को सकर्मक क्रिया कहते हैं। ठीक है, तो सोचो कि इसमें कौन सा ऑप्शन है जो कर्म के साथ परफेक्ट होगा। ठीक है, बिल्कुल सही, बहुत सारे बच्चों का आंसर जो है अच्छा आ रहा है। जी हाँ, इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, टूटना, है ना। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, टूटना। ठीक है, जैसे देखिए अगर हम लोग कोई वाक्य बनाते हैं, ठीक है, तो ठहराना के लिए हम लोग कोई जो है एक कर्म का उपयोग नहीं कर सकते, है ना, उसको ठहराया जाएगा या कुछ भी, है ना। रोना, वो रो रहा था, जोर से रो रहा था, धीरे से रो रहा था, तो जोर से धीरे ये कर्म नहीं है। लेकिन टूटना, डाली टूटी, फूल टूटा, है ना जी, है, माला टूटी, है, किसी का घर टूटा, समझ में आ रहा है? मीन्स कि इसके साथ कर्म जुट रहा है। ठीक है, यानी कि ये सकर्मक क्रिया का एक उदाहरण है। ठीक है, चलिए बच्चों अब नेक्स्ट प्रश्न है, प्रश्न संख्या इकतीस। प्रश्न संख्या इकतीस में क्या कह रहा है जी, ध्यान दीजिए। महात्मा कौन सा समास का उदाहरण है? बताओ, महात्मा किस समास का उदाहरण है? महात्मा किस समास का उदाहरण है? ऑप्शन ए है बच्चों द्वंद्व, बी बहुव्रीहि, सी कर्मधारय, डी तत्पुरुष। ठीक है, अब देखिए महात्मा का हम लोग सबसे पहले समास विग्रह करेंगे, तो इसका समास विग्रह क्या होगा बच्चों? महान है जो आत्मा, है ना, महान है जो आत्मा, यानी कि इसका प्रथम पद क्या है बच्चों? विशेषण है। ठीक है, प्रथम पद विशेषण और दूसरा पद क्या है बच्चों? संज्ञा है। आत्मा क्या है? संज्ञा है। तो जिस समास का प्रथम पद विशेषण और उत्तर पद संज्ञा हो ना, वैसे समास को कर्मधारय समास कहते हैं। क्या कहते हैं जी? कर्मधारय समास। यानी कि इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, इसका करेक्ट आंसर क्या होगा जी? ऑप्शन सी। ठीक है बच्चों, चलिए अब हम लोग आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न, प्रश्न संख्या बत्तीस की ओर। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द अशुद्ध है? अशुद्ध मतलब गलत है। ठीक है, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द गलत है? ऑप्शन ए हस्तक्षेप, बी साप्ताहिक, सी नाराज, डी लगान। ठीक है, चलो बताओ इसका राइट आंसर क्या होगा?
बिल्कुल सही, बहुत सारे बच्चों ने इसका सही जवाब दिया है। जी हाँ बच्चों, इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, है ना, क्योंकि यहाँ पे हस्तक्षेप जो है बच्चों गलती लिखा हुआ है, है ना, हस्तक्षेप होता है, हस्तक्षेप, है ना जी। किसी के कामों में अगर हम दखलंदाजी देते हैं, है ना, इंटरफेयर करते हैं तो उसको हस्तक्षेप कहेंगे, ठीक है। बिना बुलाए अगर आप, है ना, बिना पूछे आप किसी के काम में लग जाते हो तो हस्तक्षेप कहलाता है, ठीक है। बाकी इसके अलावा जो तीन ऑप्शन है बच्चों, बी, सी और डी, ये तीनों ही शुद्ध हैं, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न, प्रश्न संख्या तैतीस, निम्नलिखित में कौन सा वाक्य अशुद्ध है? निम्न में से कौन सा वाक्य अशुद्ध है? ऑप्शन ए, उसका प्राण निकल गया। ऑप्शन बी, बालक छत पर खेल रहे हैं। मैं अपने घर जा रहा हूँ। यहाँ केवल दो पुस्तकें हैं, ठीक है। चलिए यहाँ पे चार ऑप्शन दिए हुए हैं और आप लोग को यहाँ पे पकड़ना है कि कौन सा है, उसमें एक ऑप्शन आपका गलत है, ठीक है। ऑप्शन ए, बी, सी या डी। देखिए बच्चों ध्यान से देखिए, अशुद्ध है, पूछ रहा है कि कौन सा इसमें ऑप्शन जो है अशुद्ध है, कौन सा सेंटेंस गलत है। चलिए ध्यान से देखिए और इसका करेक्ट आंसर बताइए। बिल्कुल सही, बहुत सारे बच्चों ने यहाँ पे ऑप्शन ए लगाया, किसी किसी ने सी लगाया कि मैं मैं अपने घर जा रहा हूँ। भाई मैं नहीं मैं है, वहाँ पे गलती से लिखा गया। जि, जिस बच्चों का ऑप्शन ए आप लोगों ने लिखा है उनका ये करेक्ट आंसर है, ठीक है, क्योंकि इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन ए ही होगा बच्चों। उसका प्राण निकल गया, एक्चुअल में उसका प्राण निकल गया नहीं होंगे बच्चों, यहाँ पे हो गए उसके प्राण निकल गए, है ना, उसके प्राण निकल गए, ठीक है। यहाँ पे उसके क्यों, उसके का प्रयोग क्यों हुआ? क्योंकि प्राण जो है बच्चों ये क्या है, बहुवचन है। प्राण क्या है जी, बहुवचन है, ठीक है। प्राण शब्द जो है बहुवचन है, इसीलिए यहाँ पे उसके का प्रयोग है, उसके प्राण निकल गए, ठीक है। चलिए समझ में आई बात। नेक्स्ट प्रश्न, प्रश्न संख्या चौंतीस की ओर हम लोग प्रस्थान करते हैं बच्चों। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द शुद्ध है, है ना, निम्नलिखित में कौन सा शब्द शुद्ध है? ऑप्शन ए है बच्चों शासन, बी ऋषि, सी अक्षत, डी त्यौहार। चलिए बहुत ही इजी सा प्रश्न है, बहुत ही आसान सा प्रश्न है, आप लोग फटाफट इसका आंसर बता सकते हो। बहुत सारे बच्चों ने बताया भी है। माही, कौन है माही जी? चलिए आपका करेक्ट आंसर है।
चलो देखो बच्चों, यहाँ पे इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी, अक्षत, है ना, क्योंकि यहाँ जो अक्षत लिखा हुआ है ये सही है, ठीक है। आप में से किसी का नाम अक्षत है? चलिए तो इसी तरीके से लिखा था। परंतु बच्चों शासन, ये शासन गलत है, ऋषि गलत है, त्योहार गलत है, है ना। शासन कैसे लिखाएगा करेक्ट, ये देखिए इस तरीके से, ठीक है। ऋषि र और सी ऋषि, त्योहार त्योहार, है ना, इस तरीके से लिखाता है। समझ में आई बात? चलिए ठीक है, अब हम लोग बढ़ते हैं बच्चों नेक्स्ट प्रश्न, प्रश्न संख्या पैंतीस की तरफ। अंगुली पर नचाना का अर्थ क्या है बताओ? ये एक मुहावरा है, अंगुली पर नचाना का अर्थ क्या होगा? ऑप्शन ए है बच्चों आसानी से काम करना, बी बस में कर लेना, सी धोखा देना, डी नष्ट कर देना। चलिए बताइए इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? अंगुली पर नचाना है ना, नहीं कहते हो कि तुम उसके बाद तो सुनते हो, वो तुम्हें अंगुली पर नचा देना देगा, है ना, मीन्स कि बस में कर लेना। बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही है, सारे बच्चे का इसका जवाब जो है सही आप लोगों ने दे रखा है। इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर वी, है ना, अंगुली पर नचाना मीन्स बस में कर लेना, है ना, ठीक है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न, प्रश्न संख्या हम लोग छत्तीस की ओर बच्चों प्रस्थान करते हैं। अंतर का अर्थ क्या नहीं होता बताओ? अंतर एक शब्द है, इसका अर्थ निम्नलिखित में से क्या नहीं होगा? ऑप्शन ए भिन्नता, बी दूरी, सी हृदय और डी है समय। ठीक है बच्चों, चलिए बताइए इसका राइट आंसर क्या नहीं होगा? अंतर, तो देखिए ऑप्शन ए भिन्नता, ये भी अंतर का अर्थ होता है जी, नहीं बोलते हो ये इससे भिन्न है, मतलब इस दोनों में कुछ ना कुछ अंतर है। दूरी, दूरी भी अंतर को दर्शाता है ना जी, हाँ। हृदय, हम सभी जानते हैं कि आत्मा और अंतरात्मा जिसको बोलते हैं, मीन्स की हृदय, है ना, यानी कि इसका जो करेक्ट आंसर होगा बच्चों वो आपका होगा ऑप्शन नंबर डी, समय, है ना। देखिए बच्चों डी, आप लोग सोच रहे हैं कि मैम कैसे बोल रही है, अंतर मीन्स तो समय होता ही है, नहीं, अंतर में समय नहीं होता बच्चों, अंतराल में समय होता है, ठीक है। ये बात को आप लोग ध्यान में रखो, ठीक है। अंतराल, अगर अंतराल लिखा हुआ है तो समझना कि वो समय का पर्यायवाची है, किंतु अंतर समय का पर्यायवाची नहीं होता है, ठीक है। अब नेक्स्ट प्रश्न की ओर बढ़ते हैं बच्चों हम लोग।
चलिए बच्चों अगला प्रश्न, प्रश्न संख्या सैंतीस, निम्न में से कौन सा शब्द संज्ञा नहीं है, है ना? निम्नलिखित में से कौन सा शब्द संज्ञा नहीं है? ऑप्शन ए है बच्चों बचपन, बी मधुरता, सी चलना और डी मैल। ठीक है, चलिए बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा? बचपन, मधुरता, चलना या मैल, संज्ञा शब्द नहीं है। बहुत सारे बच्चे ने बहुत सही जवाब दिया इसका। चलिए ठीक है, बिल्कुल सही बच्चों, इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी चलना, है ना। देखिए बचपन, मधुरता और मैल, ये तीनों ही संज्ञा शब्द है, किंतु चलना, चलना जो है बच्चों ये क्रिया है। क्या है जी? क्रिया है। इससे किसी काम करने का बोध हो रहा है, है ना, तो ये क्या है बच्चों? क्रिया है। ठीक है, समझ में आई बात? आप लोगों का एग्ज़ाम बहुत ही नज़दीक है, आप लोग अपने जो है एग्ज़ाम के प्रिपरेशन पर अच्छे से फोकस करो, ठीक है, क्योंकि मैं नहीं चाहती कि जो बच्चे इस साल हमारे बैच में पढ़ रहे हैं वो नेक्स्ट ईयर भी पढ़ें, ठीक है। मैं चाहती हूँ कि वो अगले साल कॉलेज में नजर आएँ, ठीक है, उसके अगले साल वो चीर फाड़ करते नजर आएँ। समझ में आ रहा है ना? चलिए ठीक है, अगला प्रश्न, प्रश्न संख्या बच्चों अड़तीस, कुछ किस प्रकार का शब्द है? कुछ, है ना, कुछ किस प्रकार का शब्द है? ऑप्शन ए परिमाणवाचक विशेषण, सी संख्यावाचक विशेषण, डी सी सार्वनामिक विशेषण और डी भाववाचक संज्ञा। तो देखिए ऑप्शन सी और डी ये बात ही, ये दोनों ऑप्शन तो बिल्कुल करेक्ट, सॉरी ई कर इनकरेक्ट है, है ना, गलत है, ठीक है। सार्वनामिक विशेषण और भाववाचक संज्ञा तो कुछ कभी हो ही नहीं सकता है। अब ऑप्शन ए और बी में कंफ्यूजन है, लेकिन बहुत सारे बच्चों को इतना ज़्यादा कंफ्यूजन हो रहा है कि कोई ए लिख रहा है, कोई बी लिख रहा है। तो ध्यान दीजिए बच्चों, यहाँ पे कुछ जो है, है ना, परिमाणवाचक विशेषण नहीं है, संख्यावाचक विशेषण है, यानी कि इसका करेक्ट आंसर होगा बच्चों ऑप्शन नंबर बी, संख्यावाचक विशेषण, ठीक है। हाँ नहीं कहते हो कुछ बच्चे खेल रहे हैं, मीन्स कितने बच्चे खेल रहे हैं नहीं पता, है ना, ठीक है। तो कुछ जो है अनिश्चित संख्यावाचक विशेषण का उदाहरण है, लेकिन कोई कोई बच्चा इसको परिमाणवाचक विशेषण भी दे रहा है क्योंकि बुक में ऐसा दे देता है, ठीक है। ठीक है बच्चों, चलिए अब हम लोग नेक्स्ट प्रश्न, प्रश्न संख्या उनचालीस की ओर प्रस्थान करते हैं। कौन शत्रु का पर्यायवाची नहीं है? शत्रु, शत्रु का पर्यायवाची कौन नहीं है जी? ऑप्शन ए है बच्चों अरी, वी रिपु, सी बैरी, डी बयाल। बताइए कौन शत्रु का पर्यायवाची नहीं है?
बताइए जल्दी से आप सभी। ये सारे क्वेश्चन मैं करवा चुकी हूँ, है ना, ये आप लोग का रिवीजन टाइम है, इसलिए मैं ज़्यादा समय नहीं दूंगी। चलिए बिल्कुल सही, इसका ऑप्शन ए भी सही है, अरी भी सही है बच्चों, रिपु भी, बैरी भी, किंतु ऑप्शन डी बयाल, है ना, ये जो है बच्चों ये शत्रु का पर्यायवाची नहीं है, यानी कि इसकी कर, इसका जो है करेक्ट आंसर ऑप्शन डी होगा। तो आप सभी जानना चाहेंगे कि मैम बयाल किसका पर्यायवाची होता है, तो बच्चों ये नाग का होता है, सांप का, ठीक है। ये किसका पर्यायवाची होता है जी? नाग का। नाग समझते हो ना, सर्प, ठीक है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न, प्रश्न संख्या चालीस, कौन सा शब्द अयादि संधि का उदाहरण है? अयादि संधि का उदाहरण है। ऑप्शन ए भावुक, बी इत्यादि, सी सदैव, डी महेंद्र। बताइए बच्चों जल्दी से। देखिए अयादि संधि का मैं आप लोग को एक उदाहरण बताई थी, है ना, कि जो भी शब्द, मैक्सिमम शब्द अयादि संधि के जो होते हैं बच्चों तीन अक्षर के होते हैं, ठीक है। इसमें ए, ऐ, ओ, औ की मात्रा ज़्यादा नहीं होती है, बहुत कम होता है, बहुत रेयर केस में होता है। लेकिन जब हम लोग इसको उच्चारण करते हैं तो इसमें तीन तरह के शब्द जो हैं आते हैं, ऐ, आई, औ, आओ, ठीक है। ये चार तरह के शब्द जो है बच्चों उच्चरित होते हैं, उच्चारित होते हैं, ठीक है, जब हम इसका उच्चारण करते हैं तो। समझ में आई बात? जैसे देखिए ऑप्शन इसमें ध्यान दीजिए, भावुक, भावुक, आओ, आओ आ रहा है इसमें, आ रहा है भाव, उक, भाव, आओ, है ना, यानी कि इसका करेक्ट आंसर होगा बच्चों ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। देखिए और भी मैं इसका एग्जाम्पल बताती हूँ, जैसे पवन, पवन आप लोग बोलो पवन, अब ये वाला आ रहा है पौ, अगर कोई बोलता है नयन, अय, ये वाला आ रहा है अय, यानी कि ये सब जो है अयादि संधि के उदाहरण है, ठीक है। और इसकी एक मेन बात ये होती है बच्चों अयादि संधि में कि मैक्सिमम वर्ड जो होते हैं, सॉरी मैक्सिमम शब्द जो होते हैं वो तीन ही अक्षर के होते हैं, ठीक है। जैसे आप देख लो यहाँ पे तीन एग्जाम्पल मैं दी हूँ, भावुक, पवन, नयन, नायक, नयन, है ना जी, पवन, पावक, द, द, दहन, सॉरी दहन नहीं होगा, डायन, है ना। तो ये सारे के सारे शब्द जो हैं तीन ही अक्षर के हैं, ठीक है। समझ में आई बात? चला जाए अब नेक्स्ट प्रश्न की ओर।
प्रश्न संख्या इकतालीस, हाथी का पर्यायवाची नहीं है। बताओ निम्नलिखित में कौन हाथी का पर्यायवाची नहीं है? बितुंड, कंचन, हस्ती, मतंग। चलिए बताइए जल्दी से। हम सभी जानते हैं बितुंड किसका पर्यायवाची है जी? हाथी का है। हस्ती भी हाथी का है, मतंग भी हाथी का है, किंतु कंचन ऑप्शन नंबर बी हमारा करेक्ट होगा। कंचन जो है बच्चों ये स्वर्ण का पर्यायवाची है। किसका है जी? स्वर्ण मीन्स गोल्ड का, सोना का है। कंचन किसका पर्यायवाची है बच्चों? सोना का। ठीक है, समझ में आ गई बात। चलिए नेक्स्ट प्रश्न, प्रश्न संख्या 42, बिहारी वर्ग में हिंदी की कितनी बोलियां आती है, है ना? बिहारी वर्ग में हिंदी की कितनी बोलियां आती है? ऑप्शन ए है एक, बी दो, सी तीन, डी चार। ठीक है, यहाँ इस तरीके से चार ऑप्शन दिए गए हैं, आप लोग बताइए इसका करेक्ट आंसर क्या होगा। बिहारी वर्ग में हिंदी की कितनी बोलियां आती है? नहीं पता? सो बच्चों इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, इसका करेक्ट आंसर क्या होगा जी? ऑप्शन सी, यानी कि तीन। अब आप सब पूछेगा मैम तीन है तो तीन वो कौन कौन है? ठीक है, तो सबसे पहले बच्चा हमारा आता है इसमें भोजपुरी। ठीक है, दूसरा आता है बच्चा हमारा इसमें मैथिली। आप लोगों में से कितने बच्चों को मैथिली आती है भाई बोलने के लिए? और तीसरी भाषा है बच्चों, बोली है बच्चों इसमें मागधी। ठीक है, ये तीन बोली बिहार में बोली जाती है। ठीक है, और ये तीनों बोली बिहारी हिंदी के अंतर्गत आती है। ठीक है, भोजपुरी, मैथिली और मागधी। समझ में आ गई बातें? चलिए अब है अगला प्रश्न बच्चों, प्रश्न संख्या 43, निम्न में से कौन संयुक्त व्यंजन नहीं है? देखिए संयुक्त व्यंजन नहीं है। संयुक्त व्यंजन किसको कहते हैं जी? जो व्यंजन दो या दो से अधिक व्यंजनों के मेल से बना हो उसे क्या कहते हैं बच्चों? संयुक्त व्यंजन कहते हैं। यहाँ चार ऑप्शन दिए गए हैं बच्चों। ऑप्शन ए में है छ, बी में है त्र, डी ऑप्शन सी है बच्चों श्री और डी है बच्चों झ, है ना। यहाँ पे चार ऑप्शन दिए गए, चारों ऑप्शन को आप अच्छी प्रकार से ध्यान से देखें और पढ़े व समझें। ठीक है, अब बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा। मैं बता चुकी हूँ, ये सारे प्रश्न मैं करवा चुकी हूँ, इसलिए मैं आप लोगों से इसका आंसर मांग रही हूँ। ठीक है, सो बच्चों हम सभी जानते हैं कि संयुक्त व्यंजन की संख्या कितनी होती है जी? चार होती है। कितनी होती है? चार। कौन कौन होती है? छ, त्र, ज्ञ और एक होता है बच्चों स्र, ठीक है। तो हमारा ऑप्शन ए में छ भी है, चलो ये तो हो गया, त्र भी है, ये भी हो गया, लेकिन यहाँ पे बच्चों श्री दिया हुआ है तो श्री नहीं होगा, बल्कि हमारा क्या होता है बच्चों? स्र होता है। और ये झ दिया हुआ है तो झ नहीं होगा, ठीक है। ज्ञा होता है तो ज्ञा इस तरह से लिखा होता है, ठीक है। समझ में आई बात? तो आप लोग को समझ में नहीं आ रहा होगा कि इसका करेक्ट आंसर क्या हो रहा है। तो यहाँ पे बच्चों दो दो ऑप्शन गलत दे रखे हैं, है ना, यहाँ पे दो दो ऑप्शन गलत दे रखे हैं, ऑप्शन सी और डी दोनों। तो हम लोग क्यों ऐसा ना करते हैं कि संयुक्त व्यंजन के बारे में ही जान जाते हैं, है ना, आखिर ये कौन कौन है, क्या है। तो छ, त्र, ज्ञ और स्र, यही चार हमारे संयुक्त व्यंजन है, ठीक है। ये बच्चों वो जो क्वेश्चन है संयुक्त व्यंजन से संबंधित, ये हर एक एग्जाम में पूछ देता है ना, अल्टरनेट एग्जाम में पूछ ही देता है ये, ठीक है। इससे क्वेश्चन। चलिए अब अगला प्रश्न है बच्चों, प्रश्न संख्या चौवालीस, उच्चारण के आधार पर निम्न संवृत स्वर कौन है? बताइए, उच्चारण के आधार पर निम्न संवृत स्वर कौन है? ऑप्शन ए है बच्चों हर्षऊ, बी है ओ, सी है औ, डी है दीर्घई। चलिए बताइए, पता है? नहीं पता? तो सुनिए बच्चों, ए और औ, ए और औ ये दोनों निम्न संवृत स्वर कहलाते हैं, ठीक है। ए और औ दोनों क्या कहलाते हैं? निम्न संवृत स्वर, ठीक है। तो यहाँ पे चार ऑप्शन दिए गए हैं, दीर्घ ओ, औ और दीर्घई, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे कोई है ऑप्शन ऐसा जो इसमें से मैच कर रहा हो? सॉरी, यहाँ पे मैंने थोड़ा सा मिस्टेक हो गया बच्चों, ओ होता है, औ नहीं होता, बल्कि क्या होता है? अ होता है, ठीक है। कोई नहीं, कभी कभी दिमाग से उतर जाता, बोलते हम कुछ और लिख दिए कुछ, ठीक है। ओ, तो बताइए ए और ओ यहाँ ऑप्शन में दिया हुआ है? बिल्कुल दिया हुआ है, जी हाँ बिल्कुल दिया, ऑप्शन नंबर बी। सो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा बच्चों? ऑप्शन नंबर वी, है ना। ओ जो है निम्न संवृत स्वर का उदाहरण है, ठीक है, ठीक है। ओ क्या है जी? निम्न संवृत स्वर का उदाहरण है, ठीक है बच्चों। चलिए नेक्स्ट प्रश्न, प्रश्न संख्या पैंतालीस, लोकोक्ति घाट घाट पानी पीने का अर्थ क्या है बताइए। लोकोक्ति घाट घाट पानी पीने का अर्थ क्या है जी? जिसने अधिक यात्रा करी हो, जो नदी का जल पीता हो, जो संसार का अनुभव प्राप्त करना है ना, जो सारे संसार से जल एकत्र कर ले। बताइए घाट घाट पानी पीने का क्या अर्थ है? कहते हो ना अरे ये घाट घाट का पानी पिया, इसे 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 अपने पल्ले में लेना इतनी आसान बात नहीं है, है ना। मीन्स कि जो संसार का अनुभव प्राप्त किया, यानी कि इसका करेक्ट आंसर होगा बच्चों ऑप्शन नंबर सी, है ना। इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन सी होगा, है ना। जो संसार का अनुभव प्राप्त करना चाहता हो या जो किया हो, है ना, उसी के लिए मुहावरा जो है प्रयोग में लाया जाता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न बच्चों, प्रश्न संख्या छियालीस, कौन सा शब्द संज्ञा नहीं है? निम्न में से कौन सा शब्द संज्ञा है बताइए। निम्नलिखित में कौन सा शब्द संज्ञा है? ऑप्शन ए है बच्चों आर्थिक, बी सार्वजनिक, डी सी नैतिक और डी तत्व, ठीक है। ध्यान से देखिए, पढ़िए और बताइए इसका करेक्ट आंसर क्या होगा। आर्थिक, सार्वजनिक, नैतिक और तत्व। तो देखिए बच्चों आर्थिक, सार्वजनिक और नैतिक ये तीनों शब्द विशेषण है। क्या है जी? विशेषण है। किंतु ऑप्शन नंबर डी ये क्या है बच्चों? संज्ञा है, ठीक है। यानी इसका करेक्ट आंसर होगा बच्चों ऑप्शन नंबर डी। अर्थ से बना आर्थिक, सार्वजनिक है ना, नीति से बना नैतिक है ना जी, सार्वजन से बना सार्वजनिक, ठीक है। चलिए बच्चों नेक्स्ट प्रश्न, प्रश्न संख्या 47, ठीक है। पुष्प का पर्यायवाची कौन होगा बताओ? पुष्प का पर्यायवाची ऑप्शन ए प्रसून, बी आद्री, सी मकरंद, डी समीर। बताओ, चलिए बताइए इसका करेक्ट आंसर क्या होगा जी। सो, हम सभी जानते हैं बच्चों कि पुष्प का पर्यायवाची क्या होता है जी? प्रसून होता है। पुष्प का पर्यायवाची प्रसून होता है, है ना। प्रसून, फूल, कुसुम, सुमन, यही सब होता है ना पुष्प का पर्यायवाची, है ना। आ, सो इसका करेक्ट आंसर होगा बच्चों ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। अब बात आती है कि मैम आद्री का मतलब क्या होगा? तो बच्चों आद्री का मतलब पहाड़, पर्वत, यही सब होता है, ठीक है। मकरंद का मतलब क्या होता है भाई? तो शहद होता है या फूलों का रस होता है। समीर का मतलब तो हम सभी जानते हैं भाई, हवा। समीर का मतलब क्या होता है? हवा, वायु, है ना।
ठीक है, चलिए नेक्स्ट प्रश्न, प्रश्न संख्या अड़तालीस। वाक्यांश जिसके समान दूसरा ना हो के लिए एक शब्द क्या होगा? जिसके समान दूसरा ना हो के लिए एक शब्द क्या होगा? अपार, अनन्य, अनंत, अवर्णनीय। बताओ, जिसके समान दूसरा ना हो। सारे बच्चे सोच रहे हैं अद्वितीय होगा, तो इसमें अद्वितीय नहीं है, नहीं है ना जी? तो घबराना नहीं है, अद्वितीय नहीं है तो जो आपका ऑप्शन नंबर बी है अनन्य, ठीक है, ये अद्वितीय का पर्यायवाची है, यानी इसका करेक्ट आंसर क्या होगा बच्चों? ऑप्शन बी अनन्य, है ना। जिसके समान दूसरा ना हो अनन्य। नहीं कहते हो हैं कि हनुमान श्री राम के अनन्य भक्त थे, हैं, मतलब कि उनके समान कोई दूसरा भक्त नहीं हो सकता है, है ना। अपार, है, जिसका कोई पार ना हो अपार, अनंत जिसका कोई अंत ना हो, अवर्णनीय किसको कहते हैं? जिसकी वर्णन की कोई सीमा ही ना हो, अवर्णनीय कहलाता है। ठीक है, समझ में आ गई बात? चलिए नेक्स्ट प्रश्न बच्चों, प्रश्न संख्या उनचास। निम्न में से कौन सा शब्द शुद्ध है? बताओ कौन सा शब्द शुद्ध है? ऑप्शन ए है बच्चों नवम, बी नवम, सी पृथक, डी प्यास, है ना। इसका करेक्ट आंसर क्या होगा बताओ, क्या होगा? नवम, पृथक, प्यास। देखो पृथक तो पक्का गलत है, ये इस तरह से होता है, पृथक होता है, है ना। प्यास भी गलत है, ये प्यास ऐसे होता है। अब बात आ रही है नवम और नवम में, तो देखिए बच्चों, हाँ, नवम जो है ये वाला करेक्ट है, ठीक है, क्योंकि जब हम लोग नवम बोलते हैं ना, नवम, हाँ, तो लास्ट में नवम ऐसा नहीं बोलते, नवम मीन्स कि माँ में जो है यहाँ पे माँ वर्ण रहता है, ना कि व्यंजन वर्ण रहता है, ठीक है, उसमें स्वर नहीं होता है। यहाँ पे इस तरीके से अगर माँ लिखा गया है इसका मतलब है कि ये स्वर रहित है, इसमें स्वर नहीं है, है ना। ठीक है, समझ में आई बात? चलिए नेक्स्ट प्रश्न बच्चों, प्रश्न संख्या पचास, ये अंतिम प्रश्न है। निम्न में से कौन सा शब्द अशुद्ध है, है ना। निम्न में से कौन सा शब्द अशुद्ध है? ऑप्शन ए है बच्चों बारात, वी महत्व, सी रचयिता और डी लग्न। ठीक है, तो बताइए कौन सा शब्द इसमें गलत होगा? आप लोग को लग रहा होगा मैम इसमें सारे शब्द तो सही हैं, लेकिन ध्यान से सोचिए कि मैंने ये पिछले बार भी आप लोग को बताया था, है ना, कि बच्चों एक्चुअल में बारात नहीं होता है बल्कि बारात होती है, इसलिए इसका ऑप्शन ए जो है करेक्ट है ना, बारात नहीं बारात होती है। ठीक है बच्चों, इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? ऑप्शन ए। ठीक है, बारात होता है, बारात नहीं। बाकी इसके अलावा ऑप्शन बी, सी और डी ये तीनों ही करेक्ट आंसर है। ठीक है, करेक्ट ऑप्शन है। समझ में आई बात?
आई मीन इस साल मुझे कॉलेज चाहिए, ओके? बिकॉज ये सोचोगे कि तैयारी तैयार देखो तैयारी सब लोग करता है, अब किसी को दो साल लग जाते हैं, तीन साल, किसी को पाँच साल, किसी को मतलब करते ही रह जाता है वो तैयारी, ठीक है? तो ये सोचकर मत करो कि इस साल नहीं तो अगले साल मिलेगा, ये सोचो कि मुझे इसी साल चाहिए कॉलेज, वो भी अच्छा कॉलेज चाहिए, टॉप कॉलेज चाहिए, ओके? तो ये सोचकर पढ़ोगे ना तो पक्का पक्का जो सोचोगे वो होगा, ठीक है? अगर आप अपने कैरियर को लेकर बहुत ज़्यादा चिंतित हो, यानी बहुत ज़्यादा पॉजिटिव हो कि मुझे ये करना है और मुझे कॉलेज चाहिए, तो तो आपको मेहनत करना होगा, ओके? तो मेहनत से पीछे भागने की ज़रूरत नहीं है। चलो आज के सेशन में इतना ही, फिर मिलते हैं हम नेक्स्ट सेशन में कुछ नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ। तब तक के लिए थैंक यू आप सभी को, ओके।